आरा रंगा हुआ हो और सब नेता आरा में अपराधियों के बगल में बैठता है। कोई यूरेनियम का बिजनेस कर रहा है, कोई दस साल के बच्चे का छोटा छोटा ड्रग्स बंटवा रहा है, कोई फोर्टी सेवन रखता है, कोई सारा एम एल ए एम पी का तो यही हाल है। मोकामा में नेता पर और आइडियोलॉजी पर वोट हुआ है, विचारधारा पर, कि कौन बड़का जात का भूमिहार है, उस इस जात का पहलवान कौन है, इस जात का पहलवान कौन है, छप्पन किसके पास है, सैंतालीस किसके पास है। जन अधिकार पार्टी और तो हमेशा सड़क पर रहती है, आवाज़ उठाती है। और इस बार आज़ाद हिंदुस्तान के बाद पहली बार एक ऐसे पटना यूनिवर्सिटी में छात्र को मिला है जो जीनियस तो है ही, संघर्षशील है ही, एक आवाज़ है कमजोर तबके का, दलित का और सारे संविधान को, लोकतंत्र को बचाने का।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the activist और मैं हूं आपके साथ अमन। देखिए, बिहार में दो सीट पे विधानसभा उपचुनाव हुआ और एक सीट पे होना बाकी है मुजफ्फरपुर कुर्नी। तो हमारे साथ अभी jaap के राष्ट्रीय अध्यक्ष pappu yadav हैं। तो क्या लग रहा है, आप समर्थन देंगे या फिर कैंडिडेट उतारेंगे?
आप कहाँ का भैया, हमको तो समझ में नहीं आता। बिहार का चुनाव हो रहा है, देश में चुनाव होता है कंप्लीट। अब हिमाचल कांग्रेस जीतेगी, उभय हिमाचल में पढ़े लिखे लोग हैं, समझदार हैं। गुजरात में ये हिंदू मुस्लिम पोलराइजेशन कराने के फेर में हमेशा नफरत के आधार पर ये चुनाव पैसे ताकत के आधार पर लड़ता है। यहाँ भी छप्पन सैंतालीस के आधार पर। अब बिहार में अपराध रोकने की बाहर, अब माफिया डेली पूरा मर्डर, पूरा आरा रंगा हुआ हो और सब नेता आरा में अपराधियों के बगल में बैठता है। कोई यूरेनियम का बिजनेस कर रहा है, कोई दस साल के बच्चे का छोटा छोटा ड्रग्स बंटवा रहा है, कोई फोर्टी सेवन रखता है, कोई सारा एम एल ए एम पी का तो यही हाल है। नौ नौ उन्नीस उन्नीस ठो बालू में मर्डर होता है। यहाँ मोकामा में नेता पर और आइडियोलॉजी पर वोट हुआ है, विचारधारा पर, कि कौन बड़का जात का भूमिहार है, उस इस जात का पहलवान कौन है, इस जात का पहलवान कौन है, छप्पन किसके पास है, सैंतालीस किसके पास है।
चिराग पासवान सेटल हो गए हैं, लेकिन अब लग रहा है कि आप भी कहीं जा पाएंगे, महागठबंधन में जाएंगे आप?
मतलब मुझको तो समझे में नहीं आता है भैया। हमारी पार्टी है और बिहार कंप्लीट रूप से सारे दल के लोगों को कोई बिहार के मर्डर से, घटना से, विचारों से, बिहार की स्थिति क्या है, आत्महत्या कर लिया कोई बोला? अभी आज सिवान में आत्महत्या कर लिया कोई बोला? अभी हम नवादा जा रहे हैं, कल बलात्कार करके जी काट दिया गया, इंटरनल पार्ट काट दिया, कोई बोला? परसों आज से छठ के दिन एक महिलाओं के साथ बलात्कार वैशाली में हुआ, आरती जी का, कोई बोला?
नवादा में छह लोग आत्महत्या कर लिए।
मैं वहीं जा रहा हूँ, एक ही बच्चे हैं, दबंगों ने बेटी को उठाने की बात की, कोई बोलता है क्या? pappu yadav को मतलब है ना बिहार से, बिहारियों से, गरीबों से, और लोगों को सत्ता सियासत आप पैसे से फुर्सत है किसी को, विपक्ष को, अन्य लोगों को, ये सब गप छोड़ दीजिए। सेटल
तब भाजपा में चिराग जी चल गए तब मंत्री बनेंगे, बोले अभी
फिर आप क्या बोलते रहते, ये सब हम किसी का ठिका लिए हैं, प्रवक्ता हैं हम, तो दूसरे पार्टी की बात मत करिए।
अच्छा, पटना विश्वविद्यालय में पटना विश्वविद्यालय में आपको भीम आर्मी का समर्थन मिला है,
वो क्या करेंगे उनसे पूछिए। सर भीम आर्मी नहीं, सारे भीम आर्मी हो, अंबेडकर कल्याण, सारे छात्रावास, आज़ादी के बाद पहली बार किसी कमज़ोर तबके के लोग, दलित, गरीब, एक संघर्षशील छात्र जो एक लगातार टॉपर रहा साइंस कॉलेज का और स्टूडेंट की बात उठाई, संविधान के का जो आइडियोलॉजी है उसकी बात उन्होंने उठाई है। नो जात नो धर्म। पटना यूनिवर्सिटी के को वन के रूप में कैसे देखा जाए, उसके अस्तित्व के रूप में, जो पटना यूनिवर्सिटी को दुनिया देखती थी, उसके एकेडमी के रूप में, उसके एग्जामिनेशन के रूप में, उसके आज वहाँ एकेडमी का कोई औचित्य नहीं है, एग्जामिनेशन का कोई औचित्य नहीं है, सही पानी नहीं है, गुंडे का इन्वॉल्वेशन है, बाहर से लोग जाके मारपीट करते हैं, वहाँ पिकेट नहीं है, सुरक्षा की व्यवस्था नहीं है, दस दस बीस बीस साल के गुंडे लोग वहाँ पर हॉस्टल पर कब्जा करके रहते हैं। वीमेंस कॉलेज और मगध कॉलेज, अब नहीं देखिए एक बेटी ने क्या कहा कि हम चाय का दुकान बंद कर दिया, बोला यहाँ पर बेटियों का कोई सम्मान ही नहीं है, रोजगार ही नहीं है, मैं जा रहा हूँ, दारू बेचो, यूरेनियम बेचो, मैं घर जा रहा हूँ।
बिहार छोड़।
अब आप सोचिए ना, वीमेंस कॉलेज वहाँ पर आप बाहुबली को, ताकतवर को, पैसे वाले को, फॉर्चूनर वाले को, सब एम एल ए एम पी को उतारिएगा, बिरयानी, गोली बारूद, दोनों का जो कैरेक्टर है, एक ही दल के नेता है दोनों
बी एन कॉलेज में एक प्रत्याशी का गाड़ी भी तोड़ दिया गया, लग रहा है कि
भैया, कोई तोरा नहीं है अपने, ये लोग एक ही कैरेक्टर थाली के चट्टे बट्टे रहे हैं, गठबंधन एक ही ना है, और दोनों अपने में सिर्फ फॉरवर्ड कर रहा है, तो एक तरफ लाठी, एक तरफ फोर्टी सेवन, तो वो लोग जाने। हमारे पास तो प्रतिभा को छोड़ के, ऊर्जा छोड़ के, हम मेट्रो में कैसे बच्चों का फीस नहीं ले पाए, बस हम कैसे, अगले बार हम वीमेंस कॉलेज और मगध अपने निजी पैसे से दो बस देंगे बच्चियों की को जाने के लिए, ये मैं आपको बता दिया पटना में।
सर लास्ट सवाल है,
और दूसरी चीज, सभी जगह वाटर कूलर, सभी हॉस्टल में वाटर कूलर, पानी स्वच्छ पी सके और बाहरी गुंडे का प्रवेश नहीं हो, ये इंपॉर्टेंट है।
लाइब्रेरी को कितना रीच हम कर सकते हैं और लाइब्रेरी कैसे मजबूत हो, हमारे बच्चों को लाइब्रेरी में पढ़ने की प्रतिभा कैसे हो। ये आप पैसे वाले गुंडे को लाइए, दो दिन का उसको कुछ पता नहीं, ना आवाज़ ना बोलना ना संघर्ष करना। कभी संघर्ष किया? इसके पहले भी जदयू वाले पैसे वाले को लाए थे, कभी देखे? मनीष जी छात्र लीडर बने, इसके पहले दो दो बार विपक्ष में रहे, हमारे ज्वाइंट सेक्रेटरी चांद जी बने, आमिर राजा बने, तो आवाज़ उठाया, वो लड़ने का काम किया, वीमेंस कॉलेज के लिए लड़ने का काम किया, लगातार वो सड़कों पर है। जनाधिकार पार्टी और तो हमेशा सड़क पर रहती है, आवाज़ उठाती है। और इस बार आज़ाद हिंदुस्तान के बाद पहली बार एक ऐसे पटना यूनिवर्सिटी में छात्र को मिला है जो जीनियस तो है ही, संघर्षशील है ही, एक आवाज़ है कमजोर तबके का, दलित का और सारे संविधान को, लोकतंत्र को बचाने का।
जन अधिकार पार्टी का कैंडिडेट अगर जीतते हैं तो बार बार एक मांग किया जाता है केंद्र सरकार से, पी यू को सी यू किया जाए, तो ये पूरा हो पाएगा?
सर, सेंट्रल यूनिवर्सिटी का सवाल जब मोदी ने डिस्कनेक्ट कर दिया, बीजेपी को कोई मतलब है? बीजेपी को झाड़ू दे करके भगाने की जरूरत है। सबसे बड़ा दुश्मन यदि कोई है पटना यूनिवर्सिटी और एजुकेशन का, हेल्थ का, तो वो बीजेपी है। बीजेपी पर जीवन में ट्रस्ट करने की जरूरत नहीं है और आप उम्मीद मत करिए कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी पटना मिलेगा। इसके लिए जाति धर्म से अब उठकर हमें लड़ना होगा, आवाज़ देनी होगी और लंबी लड़ाई के बाद ही कोई चीज़ प्राप्त होता है।
चलिए, तो देखिए अभी हमारे साथ बातचीत कर रहे थे जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष pappu yadav. जब इनसे हम सवाल किए कि पटना यूनिवर्सिटी में अगर आपकी पार्टी के जो कैंडिडेट हैं वो जीतते हैं तो पी यू से क्या सी यू की मांग पूरा करेगी, तो उनका कहना है कि कभी अगर भाजपा की सरकार रहेगी तो ये कभी पूरी नहीं होगी। तो इसमें आपकी क्या प्रतिक्रिया है नीचे कमेंट बॉक्स में दें। अगर आप वीडियो हमारे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लें, यूट्यूब पे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।